सभी को नमस्ते, मैं शाओनिंग हूँ। हम देख रहे हैं कि एक एक करके आपदाएँ आ रही हैं और महामारियाँ दुनिया में फैल रही हैं। सभी विश्वासी तत्परता से इंतजार कर रहे हैं कि प्रभु बादल पर आएँ और उन्हें स्वर्ग के राज्य में ले जाने और इस अंधेरी दुनिया और आपदाओं से बचाने के लिए अपने साथ आसमान में ले जाएँ। वे निरंतर आसमान की ओर देख प्रार्थना और इंतजार करते हैं कि प्रभु को बादल पर आते देखें। इस डर से नजर हटाने की हिम्मत नहीं करते कि प्रभु आ जाएगा और वे आपदाओं में फेंक दिए जाएँगे। लेकिन उन्हें ये देखकर बड़ी निराशा हुई है कि आपदाएँ आ चुकी हैं, पर वे आसमान से उतरते प्रभु यीशु का स्वागत नहीं कर पाए हैं। बहुत से लोग तो ये सोच रहे हैं कि प्रभु यीशु आएगा भी या नहीं। कुछ लोग असहज महसूस कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि शायद प्रभु ने उन्हें आपदाओं में फेंक दिया है। लाचार महसूस करते हुए कई पादरी अपनी कहानी बदल रहे हैं। वे कहते हैं कि प्रभु आपदाओं के बीच में या उसके बाद आएगा। कुछ तो ये तक कहने की हिम्मत करते हैं कि हमारा प्रभु साल 2028 या साल 2030 में आएगा। धर्म ग्रंथों की इस प्रकार की व्याख्या से विश्वासी आपदाओं में पड़ सकते हैं, पर उन्हें यही भरोसा रहेगा कि सब कुछ ठीक है। उन्होंने चाहे कितने साल से आस्था रखी हो या कड़ी मेहनत की हो, पर प्रभु का स्वागत नहीं कर पाए हैं। हम समझ सकते हैं यह कितना कठिन होगा। आस्था रखने वाले सभी यह बात जानते हैं कि बाइबल में क्या लिखा है, और आपदा में पड़ना, रोना और दांत पीसना शर्म का चिन्ह है, जबकि आस्था में सफलता या विफलता आपदाओं से पहले प्रभु का स्वागत करने से तय होती है। फिर धार्मिक जगत के लोगों का प्रभु का स्वागत न करने और आपदा में पड़ने का कारण क्या है? क्या ये हो सकता है प्रभु बेईमान है इसलिए ही अब तक प्रकट नहीं हुआ है? बिल्कुल नहीं। धार्मिक जगत प्रभु का स्वागत नहीं कर पाया, इसका ये मतलब नहीं कि वो लौटा नहीं है। असल में वो पहले ही देह बनकर मनुष्य के पुत्र के रूप में लौट आया है और कार्य कर रहा है। सभी संप्रदायों के अनेक लोगों ने परमेश्वर की वाणी सुनी है और प्रभु का स्वागत किया है, पर धर्म से जुड़े लोग अब तक उसके बादल पर आने के विचार से चिपके हुए हैं। उन्होंने अब तक प्रभु का स्वागत नहीं किया है। 1991 में चमकती पूर्वी बिजली ने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के प्रकटन और कार्य की गवाही देनी शुरू की थी। उन्होंने पूरे तीन दशकों तक ये गवाही दी है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने लाखों वचन व्यक्त किए हैं और सभी संप्रदायों के सत्य से प्रेम करने वाले लोगों ने वो वचन पढ़कर पहचान लिया है कि वे पूरे सत्य हैं, परमेश्वर की वाणी है और सर्वशक्तिमान परमेश्वर के सामने आकर प्रभु का स्वागत कर रहे हैं। सर्वशक्तिमान परमेश्वर द्वारा व्यक्त किए गए सत्य बहुत समय से ऑनलाइन उपलब्ध हैं। महान प्रकाश की तरह पूरब से पश्चिम तक चमकते हुए पूरे विश्व को रोशन कर रहे हैं। यह पूरी तरह प्रभु यीशु के वचनों को पूरा करता है, क्योंकि जैसे बिजली पूर्व से निकलकर पश्चिम तक चमकती है, वैसे ही मनुष्य के पुत्र का भी आना होगा। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के प्रकटन और कार्य ने पूरी दुनिया को झकझोर दिया है, जबकि धार्मिक जगत की मसीह विरोधी ताकतें चमकती पूर्वी बिजली की आलोचना, निंदा और विरोध कर रही हैं। परमेश्वर के प्रकटन और कार्य की जांच नहीं करती। उनका बस एक आधार है, जो प्रभु यीशु बादल पर नहीं आता वह झूठा है और देहधारी होकर आने वाला प्रभु झूठा मसीह है। हम सभी देख सकते हैं कि धार्मिक जगत ने प्रभु का स्वागत नहीं किया, बल्कि सिर्फ इसलिए आपदा में पड़ गया क्योंकि उसने प्रभु यीशु की भविष्यवाणियों के अनुसार उसका स्वागत नहीं किया, बल्कि अपनी धारणाओं के अनुसार चलते हुए मनमर्जी से ये तय कर लिया कि प्रभु बादल पर वापस आएगा। वे तरस रहे हैं कि प्रभु आकर उन्हें सीधे स्वर्गिक राज्य में ले जाए, पर वे प्रभु के वचनों का अभ्यास नहीं करते। प्रभु का स्वागत करने जैसे महत्वपूर्ण मामले में इतनी गंभीर भूल करने का मतलब स्वर्गारोहित होने का मौका गंवाना है। वे सभी आपदाओं में जा पड़ेंगे, रोएंगे और दांत पीसेंगे। यह परमेश्वर के वचन साकार करता है। मेरे ज्ञान के ना होने से मेरी प्रजा नष्ट हो गई। यह जानने के लिए कि प्रभु यीशु बादल पर आता है या वो देहधारी मनुष्य के पुत्र के रूप में प्रकट होकर कार्य करता है, हमें पहले गहरी सांस लेते हुए दूसरे आगमन के बारे में प्रभु यीशु की भविष्यवाणियों पर गंभीर चिंतन करना होगा। ऐसा करने पर हमें बहुत प्रबुद्धता मिल सकती है। आइए कुछ पद देखें। क्योंकि जैसे बिजली पूर्व से निकलकर पश्चिम तक चमकती है, वैसे ही मनुष्य के पुत्र का भी आना होगा। क्योंकि जैसे बिजली आकाश के एक छोर से कौंध कर आकाश के दूसरे छोर तक चमकती है, वैसे ही मनुष्य का पुत्र भी अपने दिन में प्रकट होगा। परंतु पहले अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए और इस युग के लोग उसे तुच्छ ठहराएं। इसलिए तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी के विषय में तुम सोचते भी नहीं हो, उसी घड़ी मनुष्य का पुत्र आ जाएगा। जैसे नूह के दिन थे, वैसा ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा।
आधी रात को धूम मची, देखो दूल्हा आ रहा है, उससे भेंट करने के लिए चलो। यदि तू जागृत ना रहेगा तो मैं चोर के समान आ जाऊँगा और तू कदापि ना जान सकेगा कि मैं किस घड़ी तुझ पर आ पड़ूँगा। देख, मैं चोर के समान आता हूँ। देख, मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ। यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा और वह मेरे साथ। अगर हम गंभीरता से इन पर सोचें तो ये देखना आसान है कि प्रभु अपनी वापसी की भविष्यवाणियों में हमेशा मनुष्य के पुत्र का उल्लेख करता है। मनुष्य के पुत्र का भी आना, मनुष्य का पुत्र आ जाएगा, मनुष्य का पुत्र अपने दिन में प्रकट होगा, जैसे नूह के दिन थे वैसा ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा। मनुष्य के पुत्र का भी आना ऐसा प्रभु यीशु ने कई बार कहा है, जो कि अंत के दिनों में प्रभु के स्वागत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मनुष्य का पुत्र किसके संदर्भ में है? निसंदेह यह मनुष्य के पुत्र के देह का चोला ओढ़े परमेश्वर की आत्मा के संदर्भ में है। यह सिर्फ परमेश्वर के देह धारण के बारे में हो सकता है। प्रभु ने कई बार यह भी कहा है कि वह चोर के समान आएगा। अब इस बात का क्या मतलब है कि वो चोर के समान आएगा? इसका मतलब है प्रभु चुपचाप से गुप्त रूप से आता है, जब लोगों को पता नहीं होता। परमेश्वर मनुष्य के पुत्र के रूप में देहधारी होकर गुप्त रूप से बोलने और कार्य करने आता है। हम निश्चित हो सकते हैं कि अंत के दिनों में प्रभु की वापसी मनुष्य के पुत्र के रूप में होती है और यह आपदाओं से पहले होता है, अर्थात तब जब दुनिया में सबसे अधिक अंधेरा होता है। आधी रात को धूम मची, देखो दूल्हा आ रहा है, उससे भेंट करने के लिए चलो। चमकती पूर्वी बिजली 1991 से अब 2021 तक सर्वशक्तिमान परमेश्वर की गवाही दे रही है। इन 30 सालों में उन्होंने सीसीपी का पागलपन भरा दमन, गिरफ्तारी और हानि झेली है। सीसीपी ने प्रचार माध्यमों से चमकती पूर्वी बिजली जिस सर्वशक्तिमान परमेश्वर के नाम की गवाही देती है, उसे दुनिया भर में फैला दिया है, जिससे ये नाम घर-घर में पहचाना जाने लगा है। ये प्रभु यीशु की भविष्यवाणी पूरी करता है, क्योंकि जैसे बिजली आकाश के एक छोर से कौंध कर आकाश के दूसरे छोर तक चमकती है, वैसे ही मनुष्य का पुत्र भी अपने दिन में प्रकट होगा, परंतु पहले अवश्य है कि वह बहुत दुख उठाए और इस युग के लोग उसे तुच्छ ठहराएँ। चमकती पूर्वी बिजली द्वारा परमेश्वर की गवाही दिए जाने के बाद सभी संप्रदायों के सत्य से प्रेम करने वाले लोगों ने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन पढ़कर पहचान लिया कि वे सत्य हैं। पवित्र आत्मा द्वारा कलीसियाओं को बोले गए वचन हैं।
उन्होंने परमेश्वर की वाणी सुनकर सहर्ष सर्वशक्तिमान परमेश्वर को स्वीकार लिया। वे बुद्धिमान कुमारियाँ हैं, जिन्हें परमेश्वर के सिंहासन के सामने उठाया गया है और वे प्रभु के भोज में शामिल हो रहे हैं। सर्वशक्तिमान परमेश्वर की आलोचना और निंदा करने वाले अनेक लोगों ने बाद में उसके वचन पढ़े और अंत में परमेश्वर की वाणी सुनकर उसके सामने आए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर का विरोध और निंदा करने के लिए वे पश्चाताप से भर जाते हैं। मेमने के विवाह भोज में शामिल हो रही ये बुद्धिमान कुमारियाँ गवाही दे रही हैं कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर अंत के दिनों में मनुष्य के पुत्र का प्रकटन है। पर जो धर्म ग्रंथों के शब्दों से चिपके रहते हैं और बादल पर आने वाले प्रभु के अलावा किसी और को स्वीकार नहीं करते, वे मूर्ख कुमारियाँ हैं जो आपदाओं में पड़ रहे हैं। वे बड़ी आपदाओं के बाद प्रभु यीशु को बादलों पर आते देखने की प्रतीक्षा ही कर सकते हैं। इन लोगों के प्रभु का स्वागत न करने का मुख्य कारण है कि वे खुद प्रभु यीशु द्वारा की गई भविष्यवाणियों के बजाय बाइबल में इंसानों द्वारा की गई भविष्यवाणियों पर विश्वास करते हैं। वे सिर्फ़ बादलों पर आने वाले प्रभु को ही स्वीकारेंगे, पर मनुष्य के पुत्र के रूप में प्रकट होकर कार्य कर रहे देहधारी परमेश्वर को ठुकराते हैं। ऐसे लोग बहुत ही गुमराह और मूर्ख होते हैं। वापसी की बात करते हुए प्रभु ने कई बार मनुष्य के पुत्र का उल्लेख किया है, लेकिन इतने सारे बुद्धिमान और ज्ञानी पादरियों और बाइबल के ज्ञाताओं ने मनुष्य के पुत्र के विचार को बिगाड़कर बहुत ही गंभीर भूल कर दी है। वे अपनी ही बुद्धिमानी के शिकार हो गए हैं। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के सत्य व्यक्त करने पर भी वे उसे मनुष्य का पुत्र नहीं मानते। क्या ये अंधा होना नहीं है? अगर वह देहधारी परमेश्वर ना होता तो इतने सारे सत्य कैसे व्यक्त करता? वे अब तक इस विचार से चिपके हुए हैं कि वे बादल पर आते हुए प्रभु यीशु को ही स्वीकार कर सकते हैं और इसी कारण वे न केवल स्वर्गारोहित होने का मौका गंवा रहे हैं, बल्कि आपदाओं में भी पड़ रहे हैं और इसका उन्हें हमेशा पछतावा रहेगा। और हम ये देख सकते हैं कि प्रभु देहधारी मनुष्य के पुत्र के रूप में काम करने वापस आया है। यह सत्य निर्विवाद है और इस सत्य को कोई नकार नहीं सकता। बहुत से लोग प्रकाशित वाक्य एक साथ में देखो वह बादलों के साथ आने वाला है के बारे में पूछते हैं। उन्हें लगता है इसका मतलब है कि प्रभु बादल पर आएगा। क्या बादलों पर आने और मनुष्य के पुत्र के रूप आने की बात विरोधाभासी नहीं है? ऐसा लग सकता है, लेकिन वास्तव में यहाँ कोई विरोधाभास नहीं है। यह इंसानी समझ के लिए सिर्फ़ एक चुनौती है। बाइबल की सभी भविष्यवाणियाँ निश्चित रूप से पूर्णतः साकार होंगी, पर इसकी एक प्रक्रिया है और इसके चरण हैं। मनुष्य के पुत्र के प्रकटन और प्रभु के बादल पर आने का भी एक क्रम है। प्रभु पहले देहधारी होकर गुप्त रूप से काम करने आता है और इसके बाद वो खुलकर बादल पर प्रकट होता है।
सवाल यह है कि ये दो चरणों में क्यों होता है और इस बीच आखिर क्या होता है? इसके भीतर एक रहस्य है। प्रभु यीशु ने क्या भविष्यवाणी की थी, ये देखते हैं। प्रभु यीशु ने कहा था, मुझे तुमसे और भी बहुत सी बातें कहनी हैं, परंतु अभी तुम उन्हें सह नहीं सकते। परंतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा। सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर तेरा वचन सत्य है। यदि कोई मेरी बातें सुनकर ना माने तो मैं उसे दोषी नहीं ठहराता, क्योंकि मैं जगत को दोषी ठहराने के लिए नहीं, परंतु जगत का उद्धार करने के लिए आया हूँ। जो मुझे तुच्छ जानता है और मेरी बातें ग्रहण नहीं करता है, उसको दोषी ठहराने वाला तो एक है, अर्थात जो वचन मैंने कहा है वही पिछले दिन में उसे दोषी ठहराएगा। पिता किसी का न्याय नहीं करता, परंतु न्याय करने का सब काम पुत्र को सौंप दिया है, वरन उसे न्याय करने का भी अधिकार दिया है, इसलिए कि वह मनुष्य का पुत्र है। और क्योंकि वह समय आ पहुंचा है कि पहले परमेश्वर के लोगों का न्याय किया जाए। प्रभु यीशु की भविष्यवाणी पूरी तरह साकार हो गई है। जब इंसान को आशा नहीं थी, तब मनुष्य का पुत्र गुप्त रूप से आया और अंत के दिनों में न्याय कार्य करते हुए उसने अनेक सत्य व्यक्त किए हैं। वह सत्य का आत्मा है जो परमेश्वर के चुने हुए लोगों को सभी सत्यों में ले जा रहा है और आपदाओं से पहले विजेताओं का एक समूह पूरा कर लिया है और सर्वशक्तिमान परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार दुनिया के हर देश में फैल गया है। यह दिखाता है कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने शैतान को हराकर सारी महिमा पा ली है। अब बड़ी-बड़ी आपदाएं आने लगी हैं। परमेश्वर ने विजेताओं का एक समूह बना लिया है और उसका महान कार्य पूरा हो रहा है। आपदाओं के बाद परमेश्वर खुले तौर पर सभी लोगों और राष्ट्रों के सामने बादल पर प्रकट होगा। उस समय मनुष्य के पुत्र के रूप में प्रकट होने और प्रभु के बादल पर आने की भविष्यवाणियां पूरी हो जाएंगी। जब से सर्वशक्तिमान परमेश्वर प्रकट होकर अपने घर से न्याय कार्य करने लगा, तब से उसे स्वीकार करने वाले रोजाना परमेश्वर के वचन खा पी रहे हैं और उसके न्याय और शुद्धि को स्वीकार करके वे धीरे-धीरे पाप और शैतान की ताकतों से मुक्त हो रहे हैं। परमेश्वर ने उन्हें आपदाओं से पहले विजेता बना दिया है और वे उसके पहले फल हैं। यह प्रकाशित वाक्य की भविष्यवाणियों को पूरा करता है। देख, मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ। यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूंगा और वह मेरे साथ। ये तो परमेश्वर के निमित्त पहले फल होने के लिए मनुष्यों में से मोल लिए गए हैं।
अंत के दिनों में न्याय कार्य करने के लिए सर्वशक्तिमान परमेश्वर को गुप्त रूप से आए तीन दशक हो गए हैं और उसने बहुत से सत्य व्यक्त किए हैं। बाइबल और परमेश्वर के छह हजार वर्षीय प्रबंधन योजना के सभी रहस्य उजागर किए हैं। इंसान के भ्रष्ट सार का न्याय कर उसे उजागर करने के लिए उसने बहुत कुछ कहा है। ये सभी वचन सत्य का मार्ग हैं जिससे हम पाप और शैतान की ताकतों को छोड़कर पूरी तरह बचाए जाने में समर्थ होते हैं। परमेश्वर के चुने हुए लोग उसके द्वारा न्याय और ताड़ना पाते हैं। वो उनकी परीक्षा लेता और उनका शोधन करता है। फिर वे स्पष्ट रूप से अपनी भ्रष्टता देख पाते हैं, शर्मिंदा महसूस करते हैं, पश्चाताप से भरकर परमेश्वर के सामने झुक जाते हैं, खुद से नफरत और घृणा करते हैं। वे देखते हैं कि परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव कोई अपमान नहीं सहेगा और उनमें उसके लिए गहरी श्रद्धा जागती है। धीरे धीरे परमेश्वर का भय मानते और बुराई से दूर रहते हुए सच में पश्चाताप करके बदल जाते हैं। सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने विजेताओं का एक समूह पूरा कर लिया है, पहले फल पा लिए हैं। इन विजेताओं की गवाहियों पर वीडियो और फिल्में बनाई गई हैं जो ऑनलाइन उपलब्ध हैं। जो भी उन्हें देखता है वो पूरी तरह आश्वस्त हो जाता है। स्पष्ट है कि यही अंत के दिनों में परमेश्वर का प्रकटन और कार्य है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने बहुत से सत्य व्यक्त किए हैं और बहुत महान काम किया है। न सिर्फ उसने सारी दुनिया को बल्कि पूरे ब्रह्मांड को हिला दिया है। परमेश्वर ने पूरी दुनिया बदल दी है। पिछले युग का अंत करके नया युग शुरू किया है। राज्य के युग की शुरुआत हो गई है। इससे सिद्ध होता है कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर मनुष्य के पुत्र का प्रकटन है। लौट कर आया प्रभु यीशु है। हमारा उद्धारकर्ता प्रकट होकर कार्य कर रहा है। परमेश्वर के घर से शुरू होने वाला न्याय कार्य लगभग पूरा हो गया है और उसके साथ ही बड़ी आपदाएँ टूट पड़ी हैं। हम कह सकते हैं कि आपदाएँ आने लगी हैं और वे आपदाएँ बढ़ती ही जाएँगी। परमेश्वर का विरोध करने वाली सभी दुष्ट ताकतें और कुकर्मी दंडित किए जाएँगे और आपदाओं में नष्ट हो जाएँगे। जबकि अंत के दिनों में परमेश्वर के न्याय और ताड़ना से शुद्ध होने वाले आपदाओं के दौरान परमेश्वर द्वारा सुरक्षित रखे जाएँगे। जब आपदाएँ खत्म होंगी तब शैतान का यह दुष्ट संसार तबाह कर दिया जाएगा। फिर परमेश्वर बादलों पर सभी के सामने खुले तौर पर प्रकट होगा और इससे पूरी होगी प्रकाशित वाक्य एक साथ की भविष्यवाणी।
देखो, वह बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखेगी, वरन जिन्होंने उसे बेधा था वे भी उसे देखेंगे और पृथ्वी के सारे कुल उसके कारण छाती पीटेंगे। ऐसा क्यों है कि सभी कुल छाती पीटेंगे? क्योंकि सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने सत्य व्यक्त एवं महान कार्य किए हैं, पर उन्होंने न सिर्फ उसे जांचने से इनकार कर दिया, बल्कि धार्मिक जगत की मसीही विरोधी ताकतों के साथ उसकी निंदा, आलोचना और तिरस्कार किया, परमेश्वर के स्वभाव का अपमान किया और वो आपदाओं में पड़ गए हैं। अंत में वे सिर्फ अपनी छाती पीटेंगे, रोएँगे और अपने दांत पीसेंगे, जो कि प्रकाशित वाक्य की इस दुखद भविष्यवाणी को पूरा करेगा जिसमें लिखा है कि पृथ्वी के सारे कुल उसके कारण छाती पीटेंगे। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के न्याय और ताड़ना को स्वीकार कर शुद्ध और पूर्ण किए जा चुके लोग परमेश्वर को खुले तौर पर आते हुए देखेंगे और हद से ज्यादा खुश होकर नाच उठेंगे। परमेश्वर की सर्वशक्तिमत्ता, बुद्धि और धार्मिकता की स्तुति करेंगे। जैसा सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहता है, मेरी दया उन पर होती है जो मुझसे प्रेम करते हैं और स्वयं को नकारते हैं। दुष्टों को मिला दंड निश्चित रूप से मेरे धार्मिक स्वभाव का प्रमाण है और उससे भी बढ़कर मेरे क्रोध का प्रमाण है। जब आपदा आएगी तो उन सभी पर अकाल और महामारी आ पड़ेगी जो मेरा विरोध करते हैं, और वे विलाप करेंगे। जो लोग सभी तरह के दुष्टतापूर्ण कर्म कर चुके हैं, किंतु कई वर्षों तक मेरा अनुसरण किया है, वे अपने पापों का फल भुगतने से नहीं बचेंगे। वे भी लाखों वर्षों में शायद ही देखी गई आपदा में डुबा दिए जाएँगे और वे लगातार आतंक और भय की स्थिति में जीते रहेंगे। और केवल मेरे ऐसे अनुयायी जिन्होंने मेरे प्रति निष्ठा दर्शाई है, मेरी शक्ति का आनंद लेंगे और गुणगान करेंगे। वे अवर्णनीय तृप्ति का अनुभव करेंगे और ऐसे आनंद में रहेंगे जो मैंने मानव जाति को पहले कभी प्रदान नहीं किया है, क्योंकि मैं मनुष्यों के अच्छे कर्मों को संजो कर रखता हूँ और उनके बुरे कर्मों से घृणा करता हूँ। जब से मैंने सबसे पहले मानव जाति की अगुवाई करनी आरंभ की, तब से मैं उत्सुकतापूर्वक मनुष्यों के ऐसे समूह को पाने की आशा करता रहा हूँ जो मेरे साथ एक मन वाले हों। इस बीच मैं उन लोगों को कभी नहीं भूलता हूँ जो मेरे साथ एक मन वाले नहीं हैं। अपने हृदय में मैं हमेशा उनसे घृणा करता हूँ, उन्हें प्रतिफल देने के अवसर की प्रतीक्षा करता हूँ जिसे देखना मुझे आनंद देगा। अंततः आज मेरा दिन आ गया है और मुझे अब और प्रतीक्षा करने की आवश्यकता नहीं है। अंत के दिनों में परमेश्वर अपने न्याय कार्य के लिए सत्य व्यक्त करता है ताकि इंसान को शुद्ध करके पूरी तरह बचाए। इंसान के पास बचाए जाने और परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने का ये इकलौता अवसर है। ऐसा मौका जिंदगी में बस एक बार मिलता है। बड़ी आपदाओं की शुरुआत हो रही है। जो लोग जाग कर बिना देरी किए सर्वशक्तिमान परमेश्वर के कार्य की जांच करेंगे, उन्हें देर नहीं होगी।
क्योंकि वो कहता है, जब मैं बहुत से लोगों को ताड़ना देता हूँ तो वे जो धार्मिक संसार में हैं, मेरे कार्यों के द्वारा जीते जाने के उपरांत भिन्न भिन्न अंशों में मेरे राज्य में लौट आएँगे, क्योंकि उन्होंने एक श्वेत बादल पर सवार पवित्र जन के आगमन को देख लिया होगा। हम देख सकते हैं कि कुछ लोग परमेश्वर की वाणी सुनकर, उसके कर्म देखकर उसके सामने आएँगे और आपदाओं के बीच वो उसका उद्धार पाएँगे। और यही तो है आपदाओं में स्वर्गारोहित होना, और यह उनका आखिरी मौका है और साथ ही परमेश्वर द्वारा इंसान पर की गई बड़ी कृपा है। बुद्धिमान लोगों को पता है कि क्या चुनना है। जो लोग मनमाने ढंग से बादलों पर प्रभु के आने का इंतजार करते हैं, उनका अंत क्या होने वाला है, ये स्वतः स्पष्ट है। आइए अब सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों का एक अंतिम अंश देखें। बहुत से लोगों को शायद इसकी परवाह ना हो कि मैं क्या कहता हूँ, किंतु मैं ऐसे हर तथाकथित संत को जो यीशु का अनुसरण करते हैं बताना चाहता हूँ कि जब तुम लोग यीशु को एक श्वेत बादल पर स्वर्ग से उतरते अपनी आँखों से देखोगे तो यह धार्मिकता के सूर्य का सार्वजनिक प्रकटन होगा। शायद वह तुम्हारे लिए एक बड़ी उत्तेजना का समय होगा, मगर तुम्हें पता होना चाहिए कि जिस समय तुम यीशु को स्वर्ग से उतरते देखोगे, यही वह समय भी होगा जब तुम दंडित किए जाने के लिए नीचे नरक में जाओगे। वह परमेश्वर की प्रबंधन योजना की समाप्ति का समय होगा और वह समय होगा जब परमेश्वर सज्जन को पुरस्कार और दुष्ट को दंड देगा, क्योंकि परमेश्वर का न्याय मनुष्य के देखने से पहले ही समाप्त हो चुका होगा, जब सिर्फ सत्य की अभिव्यक्ति होगी। वे जो सत्य को स्वीकार करते हैं और संकेतों की खोज नहीं करते और इस प्रकार शुद्ध कर दिए गए हैं, वे परमेश्वर के सिंहासन के सामने लौट चुके होंगे और सृष्टिकर्ता के आलिंगन में प्रवेश कर चुके होंगे। सिर्फ वे जो इस विश्वास में बने रहते हैं कि ऐसा यीशु जो श्वेत बादल पर सवारी नहीं करता, एक झूठा मसीह है, अनंत दंड के अधीन कर दिए जाएँगे, क्योंकि वे सिर्फ उस यीशु में विश्वास करते हैं जो संकेत प्रदर्शित करता है, पर उस यीशु को स्वीकार नहीं करते जो कड़े न्याय की घोषणा करता है और जीवन और सच्चा मार्ग प्रकट करता है। इसलिए केवल यही हो सकता है कि जब यीशु खुले आम श्वेत बादल पर वापस लौटे तो वह उनके साथ निपटे। वे बहुत हठधर्मी, अपने आप में बहुत आश्वस्त, बहुत अभिमानी हैं। ऐसे अधम लोग यीशु द्वारा कैसे पुरस्कृत किए जा सकते हैं? यीशु की वापसी उन लोगों के लिए एक महान उद्धार है जो सत्य को स्वीकार करने में सक्षम हैं, पर उनके लिए जो सत्य को स्वीकार करने में असमर्थ हैं, यह दंडाज्ञा का संकेत है। तुम लोगों को अपना स्वयं का रास्ता चुनना चाहिए और पवित्र आत्मा के खिलाफ निंदा नहीं करनी चाहिए और सत्य को अस्वीकार नहीं करना चाहिए। तुम लोगों को अज्ञानी और अभिमानी व्यक्ति नहीं बनना चाहिए, बल्कि ऐसा बनना चाहिए जो पवित्र आत्मा के मार्गदर्शन का पालन करता हो और सत्य की खोज के लिए लालायित हो। सिर्फ इसी तरीके से तुम लोग लाभान्वित होगे। आज के लिए बस इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपके पास कुछ सवाल हैं तो नीचे अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें। वास्तविक मदद और मार्गदर्शन के लिए हमसे जुड़े रहें। अगली बार फिर मिलेंगे।